नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा 2025 के लिए सामाजिक विज्ञान का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव प्रश्न। यह सभी प्रश्न आपको अर्धवार्षिक परीक्षा यानी 3 माही, 6 माही, 9 माही में भी पूछे जाएंगे और फाइनल बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा 2025 सामाजिक विज्ञान में हूबहू मिलेगा। यह सभी प्रश्न अन्य प्रतियोगिता परीक्षा में भी पूछे जाते हैं। तो आइए प्रश्न को ध्यान से देखें और समझें और याद रखें। तो देखिए, पहला प्रश्न है, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? टेहरी बांध है। ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? तो हीराकुंड बांध है सबसे लंबा। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न है, टेहरी बांध किस राज्य में है? टेहरी बांध किस राज्य में है? उत्तराखंड में है। ऑप्शन नंबर सी सही है। हीराकुंड बांध किस राज्य में है? हीराकुंड बांध किस राज्य में है? उड़ीसा में है। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, अलमिट बांध किस राज्य में है? अलमिट बांध किस राज्य में है? कर्नाटक में है। ऑप्शन नंबर सी सही है। अलमिट बांध किस नदी पर बना है? कृष्णा नदी पर बना है। अगला प्रश्न देखिए, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो उत्तर प्रदेश में है। ऑप्शन नंबर बी सही है। घना पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? घना पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? राजस्थान में है। ऑप्शन नंबर बी सही है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाने वाला जंतु है एक सींग वाला गोंडा। ऑप्शन नंबर सी सही है। रणथंभौर वन्य जीव अभ्यारण्य भारत के किस प्रदेश में स्थित है? रणथंभौर वन्य जीव अभ्यारण्य भारत के किस प्रदेश में स्थित है? राजस्थान में। ऑप्शन नंबर बी सही है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो असम में है। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है, भारत में हरित क्रांति के भारत में हरित क्रांति से जुड़े वैज्ञानिक का नाम है।
भारत में जो हरित क्रांति हुआ था उसमें वैज्ञानिक का नाम किसका था? तो doctor M S Swaminathan, doctor M S Swaminathan. और हरित क्रांति किससे संबंधित है? गेहूं उत्पादन से। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा सोयाबीन उत्पादक राज्य है। भारत का सबसे बड़ा सोयाबीन उत्पादक राज्य है मध्य प्रदेश, इसलिए इसको सोया प्रदेश भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारत का एकमात्र राज्य जो केसर का उत्पादन करता है कौन सा है? यानी कि केसर एक फसल है और वह उत्पादन भारत के एक ही राज्य में होता है, तो कौन सा है? जम्मू कश्मीर एकमात्र राज्य है जहां केसर का उत्पादन होता है। अगला प्रश्न है, भारत का कौन सा राज्य जूट का प्रमुख उत्पादक है? भारत का कौन सा राज्य जूट उत्पादक का प्रमुख राज्य है? तो पश्चिम बंगाल है। पश्चिम बंगाल में सबसे ज्यादा चावल भी होता है और जूट भी पश्चिम बंगाल में होता है। अगला प्रश्न है, भारत का सर्वोत्तम चाय कहाँ पैदा होती है? भारत में सबसे ज्यादा चाय कहाँ पैदा होती है? दार्जिलिंग में। ऑप्शन नंबर सी सही है। दार्जिलिंग कहाँ है? असम में। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य, भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य हो जाएगा महाराष्ट्र। अगला प्रश्न है, श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? तो दूध उत्पादन से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, दुर्गापुर लोहा इस्पात संयंत्र किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया? यानी कि दुर्गापुर जो लोहा इस्पात जो कारखाना है वह किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया था? तो ब्रिटेन के सहयोग से किया गया था। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, भिलाई लोहा इस्पात संयंत्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई है? यानी भिलाई लोहा इस्पात कारखाना जो है कि उसका स्थापना किस देश के सहयोग से किया गया था? तो रूस, रूस के सहयोग से भिलाई लोहा इस्पात संयंत्र की स्थापना किया गया था। अगला प्रश्न है, भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला में लोह इस्पात संयंत्र की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई? किस पंचवर्षीय योजना में भिलाई, दुर्गापुर और राउरकेला को बनाया कारखाना स्थापित किया गया था? किस पंचवर्षीय योजना में? तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना में। ऑप्शन नंबर बी सही है।
नेपा नगर में स्थित सबसे महत्वपूर्ण उद्योग है। नेपा नगर विख्यात है किसके लिए? अखबारी कागज के लिए। अखबारी कागज बनता है कहाँ? नेपा नगर में। अगला प्रश्न है, भारत के किस नगर को इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी कहा जाता है? भारत के किस नगर को इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी कहा जाता है? तो बंगलोर को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न है, देखिए, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग है सात, सबसे लंबा है सात, एन एच सात, यानी कि यहाँ इंग्लिश में रहेगा सात और हिंदी में भी राष्ट्रीय राजमार्ग रहेगा आपका सात, क्रमांक सात जो है कि सबसे लंबा है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ स्थित है? भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म स्थित है खड़गपुर में। ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न है, कोंकण रेलवे की कुल लंबाई कितनी है? तो 710 किलोमीटर है। ऑप्शन नंबर बी सही है। यह प्रश्न बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा में बहुत बार पूछे जाते हैं फाइनल में। प्रश्न है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कहाँ है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कहाँ है? तो कोलकाता में है। कहाँ है? कोलकाता में। ऑप्शन नंबर बी सही है, कोलकाता। नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? कोलकाता। ऑप्शन नंबर बी सही है। भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है मुंबई। मुंबई। भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? Mumbai. Option number B. Bharat का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? मुंबई। ऑप्शन नंबर बी सही है। भारत में पहली बार जनगणना कब हुई? भारत में पहली बार जनगणना कब हुई? तो 1872 ईस्वी में हुआ था भारत में पहली बार जनगणना। भारत में पहली बार जनगणना किस वायसराय के शासनकाल में हुई थी? तो उस समय वायसराय चलता था, यानी कि अंग्रेज का अंग्रेज का यहाँ पे शासन था और उसमें वायसराय चलता था, उसमें प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, यानी कि संविधान लागू नहीं था ना, तो वायसराय चलता था, अंग्रेजों के गुलाम थे, तो अंग्रेज के शासनकाल में ही जनगणना हुआ था लॉर्ड मेयो के शासनकाल में। भारत में पहली बार जनगणना किस वायसराय के कार्यकाल में हुआ था? तो लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में हुआ था। ऑप्शन नंबर सी सही है। देखिए अब प्रश्न है कि अभी तो भारत में जनगणना जो होता है वह कितने वर्ष पे होता है? 10 वर्ष पे होता है। तो देखिए, भारत में जनगणना का क्रमवार आकलन कब से प्रति 10 वर्ष के अंतराल पर किया जा रहा है? यानी कि 10 वर्ष में जनगणना भारत में होता है, ये कब से किया जा रहा है? तो ये क्या जा रहा है 1881 ईस्वी से प्रत्येक 10 वर्ष में भारत में जनगणना होता है। बाघ परियोजना, बाघ परियोजना यानी प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष प्रारंभ हुआ? यानी कि बाघ के लिए एक आ, क्या बनना चाहिए परियोजना, बाघ को बचाने के लिए परियोजना बनाया, उसका प्रोजेक्ट यानी कि गार्डन बनाया गया, जंगल उसको घेरा गया। तो ये कब से बनाया गया, बाघ के बारे में कब से एक परियोजना शुरू किया? तो 1973 से। बाघ परियोजना प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष प्रारंभ हुआ? 1973 से। ऑप्शन नंबर बी सही है। भारत की जनसंख्या के इतिहास में सांख्यिकीय विभाजन वर्ष किसे कहा जाता है? सांख्यिकीय यानी कि इस जो 1921 में जो हुआ था जनगणना, तो उसमें काफी गिरावट हुआ था, इसीलिए उसको इतिहास में सांख्यिकीय विभाजन वर्ष कहा जाता है जनसंख्या के बारे में। तो 1921 हो जाएगा। भारत की जनसंख्या के इतिहास में सांख्यिकीय विभाजन वर्ष किसे कहा जाता है? तो 1921 को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य भारत का है Uttar Pradesh. Option number C सही है। तो दोस्तों अगर आप यहाँ तक देखते हुए आए हैं तो आप वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।